नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग GEOGRAPHY पोर्शन कवर कर रहे थे SSC JE और CHSL exam के लिए। तो प्रीवियस क्लास में मैंने आपको इंडस्ट्रीज़ इंडिया के जितने भी हैं मेजर इंडस्ट्रीज़ है तो वो हमने डिस्कस किया हुआ था। और इसके पहले भी बहुत सारे लेक्चर्स हमने ऑलरेडी कवर कर लिए हैं इसके, जिसमें कि आपको जो है पूरा कंप्लीट जो इंडियन GEOGRAPHY है वो आपको मिल जाएंगे। और ये जो आपका पार्ट रहेगा आज का क्लास में, तो ये इसका लास्ट क्लास रहेगा इंडियन GEOGRAPHY का। और इसके बाद फिर हम लोग वर्ल्ड GEOGRAPHY में एंटर करेंगे हम लोग। तो इसके बाद जो है आपका GEOGRAPHY जो आपका तीन चार लेक्चर्स में फिनिश हो जाएगा। तो आप लोग जो है पिछले जितने भी लेक्चर्स हमने अपलोड किया हुआ है तो उसको आप लोग देखते चलिए, और उसका हमने अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो आप लोग वहां से जाके सारे वीडियोस को देख सकते हैं। इसके अलावा हमने Pdf भी इसका प्रोवाइड कर दिया है, तो उसका भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और इसके पहले जितने भी सब्जेक्ट हमने कवर ऑलरेडी कर लिए हैं, जैसे कि आपका ECONOMICS का हो गया, BIOLOGY का हो गया, तो उन सभी का भी आपको Pdf और जो प्लेलिस्ट है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का लेक्चर। तो आज जो है हम लोग transportation system of India के बारे में देखेंगे। तो देखिए जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम जो होते हैं तो इसके भी बहुत सारे मीन्स होते हैं कि ट्रैवल करने का, जैसे कौन सा तरीका आप यूज़ करते हैं, कौन सा मीडियम आप यूज़ कर रहे हैं ट्रैवल करने के लिए, तो उस बेसिस पे जो है इनको भी वेरियस कैटेगरी में डिवीजन करके हम स्टडी करेंगे। जैसे कि कुछ रेल ट्रांसपोर्ट होते हैं जिसमें कि हम लोग रेलवे का यूज़ करते हैं। इसके अलावा जैसे रोड ट्रांसपोर्ट हो गया जो कि हम लोग रोड का यूज़ करते हैं, तो इसमें जितने भी रोडवेज होते हैं तो वो उसके जो वेरियस टाइप्स होते हैं, तो ये सारा चीज़ हम लोग इसमें स्टडी करेंगे। इसके अलावा एयर ट्रांसपोर्ट हो गया, जो भी नेशनल इंटरनेशनल जो फ्लाइट्स वो होते हैं ट्रैवल करने के लिए, तो ये आ जाएगा। और इसके बाद जैसे कुछ वाटर ट्रांसपोर्ट भी होते हैं जिसमें कि इंटरनेशनल वाटरवेज बनाई गई है एक सिटी से दूसरे सिटी में ट्रैवल करने के लिए। इसके अलावा कुछ पोर्ट्स होते हैं, पोर्ट्स वो होते हैं कि जिससे कि थ्रू जो है बिजनेस या फिर ट्रेड या फिर जो और भी बहुत सारे पर्पसेस के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो इंडिया जो देखिए पूरे वर्ल्ड में यदि हम बात करते हैं तो रोड नेटवर्क में इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट नंबर पे आता है एज कंपैरिजन हम लोग करते हैं कि लेंथ वाइज इसकी। तो इसके अलावा पूरी दुनिया में यदि हम बात करते हैं तो इंडिया जो है रेलवे के मामले में ये फोर्थ पोजीशन पे आता है और वहीं एशिया में ये सेकेंड नंबर पे आता है। ये देखिए डेटा चेंज होते रहता है, तो इस पे आपको जाना नहीं है कि ये सेकेंड लार्जेस्ट या फर्स्ट लार्जेस्ट है, बस आप लोग ये बस के पॉइंट यहाँ पे ध्यान रखिए। अब देखिए इसके अलावा इंडिया जो है वाटर ट्रांसपोर्ट में भी जो है सबसे ओल्डेस्ट मीन जो है इसका वाटर ट्रांसपोर्ट ही है इंडिया का, लेकिन जो कनेक्टिविटी है वाटर ट्रांसपोर्ट का वो बहुत ही पुअर है इंडिया में। हालांकि ये ओल्डेस्ट मीन्स भले ही है कि हम लोग बहुत पुराने समय से ही जो है वाटर ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते आए हैं, लेकिन इसकी जो उतनी अच्छी ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम नहीं है अभी फ़िलहाल के यदि बात करें तो।
तो आइए हम लोग यहाँ पे जो है एक एक करके स्टडी करते हैं ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के बारे में। तो सबसे पहले देखिए रोडवेज है। तो रोडवेज के देखिए इसके भी वेरियस बहुत सारे कैटेगरीज होते हैं जो कि इसके मैनेजिंग करने के जो अथॉरिटीज़ जो इसके होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। तो इसमें से जैसे कुछ नेशनल हाईवे होते हैं, कुछ स्टेट हाईवे होते हैं, इसके अलावा कुछ और जैसे पीडब्ल्यूडी रोड्स होते हैं, कुछ रूरल रोड्स होते हैं और कुछ अर्बन रोड्स होते हैं। तो इनका जो मैनेजिंग अथॉरिटी होता है तो वो सभी अलग अलग होते हैं और यही जो है इनका देख रेख करते हैं और मेंटेनेंस इसका करते हैं। तो यहाँ पे जो है आपका कॉलम में दिया हुआ बना हुआ है टेबल आपका यहाँ पे कि जैसे नेशनल हाईवे है तो इसका जो मैनेजिंग अथॉरिटी कौन है और इसका लेंथ लेंथ शेयर कितना है, कंट्रीब्यूशन कितना है। जैसे लेंथ की बात करें कितना, जैसे टोटल ओवरऑल जो भी बना हुआ रोड नेटवर्क है इंडिया में तो तो सबसे पहले देखिए जो नेशनल हाईवे है तो इसका जैसे मैनेजिंग अथॉरिटी होता है तो वो है ministry of road transport and highway, जो कि मैनेज किया था एन एच ए आई के साथ, एन एच I A के द्वारा किया जाता है ये। तो अप्रॉक्सीमेटली देखिए ये जो है फोर्टी परसेंट जो ट्रैफिक है इंडिया का, जो भी रोडवेज का यूज़ करते हैं, तो अकेला ये कैरी करता है नेशनल हाईवे। तो नेशनल हाईवे आप जानते होंगे कि बहुत सारे ये होते हैं, जैसे नेशनल हाईवे वन टू थ्री, ये पहले बहुत सारे नामों से जाने जाते थे। तो ये इस तरीके के बहुत सारे होते हैं जो हम लोग आगे देखेंगे इसको। तो देखिए इसका जो शेयर है लेंथ का वो केवल वन पॉइंट एट ज़ीरो परसेंट ही है, यानी कि जितना भी टोटल रोड नेटवर्क है इंडिया में तो इनका देखिए मात्र केवल one point eight zero percent ही है। फिर नेक्स्ट देखिए स्टेट हाईवे है। तो स्टेट हाईवे जो होता है तो ये एक स्टेट के अंदर में जो रोड बनाए जाते हैं तो वो वो उसके अंदर में आते हैं। तो इसका देखिए जो मेंटेनेंस करने का मैनेजिंग अथॉरिटी का काम होता है तो वो है public works department of state या फिर यूनियन टेरिटरीज के, यानी कि जो भी स्टेट के पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट जो होते हैं तो वो मैनेज करते हैं इसको। तो इसका कंट्रीब्यूशन है ओनली three point one four percent है। फिर अगला देखिए इसके अलावा और भी जो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट जो रोड्स होते हैं जो कि पब्लिक, ये भी जो है पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट जो स्टेट या यूनियन टेरिटरीज को होते हैं वही इसको मैनेज करते हैं। तो इसका जो कंट्रीब्यूशन है ten point zero three percent है। फिर नेक्स्ट देखिए रूरल रोड्स है, तो जो सबसे ज़्यादा जो कंट्रीब्यूशन है लेंथ लेंथ वाइज जो शेयर है रोड्स का तो वो है रूरल रोड्स ही है। और आप जानते भी हैं कि जैसे हमारा गांव जो है एरिया वो लगभग सेवेंटी परसेंट लोग रहते हैं, तो इनका कंट्रीब्यूशन जाहिर सी बात है कि लेंथ वाइज ज़्यादा रहेगा ही रहेगा। तो इसका देखिए जो मैनेजिंग होते हैं अथॉरिटीज़ होते हैं तो वो जैसे पंचायत हो गया या फिर जो P M G S Y हो गया, यानी कि जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना जो है तो उसके तहत जो है रोड बनाए जाते हैं। और इसके अलावा कुछ अर्बन रोड्स भी होते हैं जो कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन और म्यूनिसिपलिटीज़ के द्वारा जो है ये मैनेज किए जाते हैं। तो इसका कंट्रीब्यूशन जो है तो nine nine point ten percent है, यानी कि लेंथ वाइज बात करते हैं तो। तो सबसे ज़्यादा लेंथ वाइज यदि हम बात करें तो वो कौन सा रोड बना हुआ है इंडिया में, तो वो रूरल रोड्स है जो कनेक्टिविटी ज़्यादा है इसके लेंथ वाइज। लेकिन ट्रैफिक के मामले में जो सबसे ज़्यादा जो डेंसिटी के जो, जो सबसे ज़्यादा ट्रैफिक कैरी करता है तो वो है नेशनल हाईवेज है।
इसके अलावा देखिए कुछ इंटरनेशनल हाईवेज़ भी होते हैं। तो इंटरनेशनल हाईवे जो होते हैं तो ये एक कंट्री के दूसरे कंट्री के जो कैपिटल्स होते हैं तो उनको ये कनेक्ट करते हैं। जैसे नेपाल का और इंडिया का है, तो नेपाल से आप जानते हैं कि जैसे काठमांडू से दिल्ली भी जो रेल एक इंटरनेशनल, जैसे कि एक इंटरनेशनल हाईवे बनाया गया है, तो इन दोनों कैपिटल को कनेक्ट करती है। तो इंटरनेशनल हाईवे जो है हम लोग बोलते हैं उसी को कि जो एक कैपिटल को दूसरे कैपिटल का, यानी कि एक कंट्री के दूसरे कंट्री के जो कैपिटल होते हैं तो उनको कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा कुछ एक्सप्रेस वे भी होते हैं जो कि ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बेसिस पे ये ये जो रोड है बनाई जाती है। अब आइए हम लोग यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट जो नेशनल हाईवेज़ है इंडिया के, जिनसे कि क्वेश्चन आपके पूछे जाने की संभावनाएँ हो सकती है, तो वो हम लोग देखेंगे। तो देखिए जो नेशनल हाईवेज होते हैं तो इनके नंबरिंग दी जाती है। तो ये स्टार्टिंग में जैसे नेशनल हाईवे वन टू थ्री इस तरह से बहुत सारे हुआ करते थे, लेकिन अब जो है बहुत सारे को मर्ज करके जो है अब एक सिंगल बना दिया गया है। बहुत सारे ऐसे नेशनल हाईवेज हैं, तो आपको जो है वो उतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है। जो इम्पोर्टेंट है, जो क्वेश्चन आपसे पूछे आ सकते हैं एग्जाम में, तो उसका हमने यहाँ पे लिया हुआ है। तो सबसे पहले देखिए जो नेशनल हाईवे ट्वेंटी सेवन जो है, तो ये जो है पोरबंदर से लेके ये सिलचर जो कि आसाम में है, तो वो कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है। तो ये जो है सेकेंड लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे है इंडिया का, जो कि पैंतीस सौ साठ किलोमीटर ये लंबा स्ट्रेच रोड है। तो इसमें देखिए ये जो रोड जो बनाया हुआ है नेशनल हाईवे 27 जो है, तो ये ईस्ट और वेस्ट कॉरिडोर का ही हिस्सा है, जिसमें कि ये ईस्ट यानी कि जो ईस्टर्न पोर्शन जो है इंडिया का, जहाँ पे आसाम के अंदर जो पोरबंदर सिलचर जो है आसाम का, और बाकी जो वेस्टर्न साइड में जो यानी कि जो इसका ईस्ट वेस्टर्न पार्ट में जो सबसे एंड में जो है इसका, तो वो है पोरबंदर है गुजरात का पोर्शन। तो ये जो है ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर का हिस्सा ही है। फिर उसी तरीके से देखिए जो नेशनल हाईवे 44 जो है, तो ये श्रीनगर से कन्याकुमारी तक कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है। तो ये जो है इंडिया का सबसे ये लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे है, तो आपको ये वाला याद रखना है नेशनल हाईवे 44। इससे पहले जो नेशनल हाईवे 7 हुआ करता था, जो कि ये बनारसी से लेकर कन्याकुमारी तक कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती थी, लेकिन अब जो है उनको मिला दिया गया है। तो ये श्रीनगर से कन्याकुमारी नेशनल हाईवे 44 ये लॉन्गेस्ट हाईवे है, नेशनल नेशनल हाईवे है इंडिया का, जिसका लेंथ है सैंतीस सौ पैंतालीस किलोमीटर है। तो ये देखिए जो ये आपका नेशनल हाईवे 44 है, तो ये नॉर्थ साउथ कॉरिडोर का ये हिस्सा है, जो कि ये इंडिया का जैसे जो ईस्टर्न मोस्ट सॉरी जो नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट है इंडिया का और जो साउदर्न मोस्ट पार्ट है, तो इन दोनों को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है। तो ये जो है नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर के ही हिस्से आते हैं, तो ये दोनों आप लोग याद रखना। इसके अलावा ये आप लोग याद रखना नेशनल हाईवे जो 47 ए है, तो ये इंडिया का सबसे शॉर्टेस्ट नेशनल हाईवे है, जो कि मात्र लेंथ इसका सिक्स किलोमीटर है, जो ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है कोची और वेलिंगटन, जो कि ये केरल में है।
फिर नेक्स्ट देखिए नेशनल हाईवे 48 है, तो ये जो है दिल्ली से चेन्नई कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है। तो आप लोग इसमें से मेजरली बस यही याद रखना, और ज़्यादा इसमें आपको क्वेश्चन पूछने की संभावनाएं बहुत ही कम है इसकी। फिर नेक्स्ट देखिए एक गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट भी है इंडिया का, जिसमें कि ये जो है चार जो इंडिया के जो मेजर मेट्रो सिटीज़ जो हैं तो उनको ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है, जिसमें कि दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई हो गया। तो ये आप देख सकते हैं जो रेड कलर मार्क्स आपका दिया हुआ है, तो ये जो है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट का ही ये हिस्सा है। और बाकी जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ईस्ट से लेके वेस्ट कॉरिडोर है, और बाकी इधर में आप देख सकते हैं नॉर्थ से लेके जो साउथ कॉरिडोर जो है, तो ये सारे जो अब फिगर के मैप में थ्रू आप इसको यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ फैक्ट्स है आपके लिए, नॉलेज के लिए है केवल ये। जो नेशनल हाईवे जो होते हैं तो उनको जो है स्पेसिफाई किया जाता है येलो और वाइट कलर के माइलस्टोन से। ये आपने देखा भी होगा रोड के किनारे जो लगा रहता है इस तरीके का डिस्टेंस जिसमें मैपिंग किया जाता है कि जैसे जो भी, जो भी जितना डिस्टेंस आपने कैरी किया होता है कितना दूरी पे है वो। तो जो नेशनल हाईवेज पे आप लोग देखते होंगे तो वहाँ पे जो है आपको येलो और वाइट कलर का माइलस्टोन आपको दिखाई देगा। ये आप लोग ध्यान से देखना वहाँ पे, यदि आप लोग नेशनल हाईवे पे ट्रैवल कर रहे होंगे तो। उसी तरीके से जो स्टेट, स्टेट हाईवे जो होते हैं तो उनको जो है ग्रीन और वाइट कलर के माइलस्टोन से इनको स्पेसिफाई किया जाता है। जैसे कि आप फिगर में यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी स्टेट हाईवे रहते हैं स्टेट के अंदर में, तो आप देखना वहाँ पे ध्यान से आप लोग वो ग्रीन कलर और वाइट कलर के माइलस्टोन से स्पेसिफाई किया रहता है। इसके अलावा जो सिटी के जो रोड रहते हैं आपके, तो उनको जो है ब्लैक और वाइट कलर के माइलस्टोन से स्पेसिफाई किया जाता है। तो आप फिगर में आप यहाँ पे देख सकते हैं, और आप लोग ध्यान से देखना भी जो भी सिटी में जो रोड्स होते हैं तो उनको ब्लैक और वाइट कलर के माइलस्टोन से स्पेसिफाई किया जाता है। अब आइए हम लोग देखते हैं रेलवेज़ के बारे में। तो इंडिया में देखिए जो फर्स्ट ट्रेन जो चलाया गया था, जो स्टार्ट किया गया था, तो वो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किया गया था अप्रैल 16 1853 को, जिसमें कि देखिए बॉम्बे से थाने के बीच में जो ये दो शहर के बीच में चलाए गए थे, और ये रूट जो था केवल 34 किलोमीटर का था। और इस तरीके से फिर इसके बाद और भी बहुत सारे जो ट्रेन स्टार्ट किए गए थे। तो इंडियन रेलवे का देखिए जो नेशनलाइज जो किया गया था, यानी कि पूरी तरीके से ये इंडियन गवर्नमेंट के जैसे कि अधिकार में आया था, तो वो 1951 में ही हुआ था इसका नेशनलाइजेशन। और इंडिया में जो है चार तरह के जो है फोर टाइप्स ऑफ जो रेल लाइंस यहाँ पे ऑपरेट करते हैं। तो जिसमें से पहला है ब्रॉड गेज है, तो जिसमें कि इसमें जो पटरी के बीच में जो लेंथ होती है तो वह है विड्थ इसकी होती है 1.676 mm से लेके fifteen, fifteen twenty four M M के बीच में होती है, यानी कि 1.6 मीटर से लेके 1.5 मीटर के बीच में ये होती है ब्रॉड गेज का। और वहीं देखिए जो मीटर गेज होता है, तो मीटर इसका नाम ही है, तो मतलब कि इसमें जो रहता है एक मीटर रहती है लेंथ दोनों पटरियों के बीच में। तो एग्जैक्टली जो विड्थ इसका रहता है तो वो 1067 mm से लेके 1000 mm के बीच में रहती है। और वहीं देखिए एक नैरो गेज भी ऑपरेट करती है, तो इसके बीच में जो विड्थ रहती है, यानी कि जो दो पटरियों के बीच में जो विड्थ रहती है तो वो 762 mm से लेकर 610 mm के बीच में ये रहती है। और एक होता है स्टैंडर्ड गेज होता है, जो कि दिल्ली मेट्रो के लिए ये ऑपरेशन, ये दिल्ली मेट्रो के लिए जो बनाया गया है।
तो इस तरीके से जो है चार टाइप के जो रेल लाइन्स है इंडिया में। अब देखिए टोटल जो रेलवे जोन्स है इंडिया में तो वो टोटल 18 है और उसमें से जो सबसे जो लार्जेस्ट जोन है तो वो है नॉर्थ जोन है इंडिया का। नॉर्थ जोन जो इंडिया का है तो वो सबसे लार्जेस्ट जोन आते हैं इसके अंदर में। तो आप लोग जो है जो भी 18 जोन जो होते हैं तो ये भी आप लोग एक बार देख लेना। उसको जो है आपको अलग से हम इस स्टैटिक जीके वाले पोर्शन में जो रहेगा तो वहाँ पे हम आपको बताएंगे ट्रिक के साथ याद करने के लिए। और उस तरीके से नेक्स्ट देखिए जो इंडिया का जो सबसे जो लॉन्गेस्ट रूट का जो ट्रेन है तो वो है विवेक एक्सप्रेस है, जो कि ये डिब्रूगढ़ यानी कि जो असम है और कन्याकुमारी, तो इन इन शहरों के बीच में जो है ये रन्स करती है। तो ये लगभग अप्रोक्सीमेटली एक वीक का पूरे तरीके से ये टाइम लेती है पूरे जर्नी को कवर करने के लिए। और इंडिया का जो सबसे जो फास्टेस्ट ट्रेन है तो वह है वंदे भारत एक्सप्रेस है, जो कि ट्रायल के दौरान ये 180 किलोमीटर का जो स्पीड है इसने अचीव कर लिया था जब इसका ट्रायल किया, किया जा रहा था तो। और ये जो है जब ऑपरेशन में आया, यानी कि जब इसको पहली बार जब इसका इनॉग्रल जब सीरम इनॉग्रल जब रनिंग की गई थी दिल्ली से बनारसी के बीच में, तो ये जो मैक्सिमम स्पीड 130 किलोमीटर का इसने इसने अचीव किया था। तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि वंदे भारत एक्सप्रेस जो इंडिया का फास्टेस्ट ट्रेन है और ये किसके कौन दो शहरों के बीच में ये जैसे कि ये रन करता है तो वह दिल्ली से लेकर बनारस तक है, तो ये भी आप लोग याद रखना। और इंडिया का जो सबसे जो ओल्डेस्ट स्टीम इंजन है तो उसका नाम है फेरी क्वीन है। तो ये कुछ आपके जैसे एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप में, तो वो हमने यहाँ पे लिया हुआ है, तो ये भी आप लोग याद रखना। अब ये देखते हैं हम लोग वाटर ट्रांसपोर्ट के बारे में। तो देखिए वाटर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम जो है तो ये जो रिवर्स होते हैं पर्टिकुलरली कोई भी स्टेट के अंदर में या फिर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जो रिवर फ्लो करती है तो उसके थ्रू जो है ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम का यूज़ करना, जिसके थ्रू जो है जो गुड्स वगैरह जो रहते हैं तो उनको जो है शिपमेंट की जा सकती है। तो इसके लिए देखिए जो वाटर TRANSPORT SYSTEM जो है तो ये सबसे चीपेस्ट सोर्स होता है ट्रांसपोर्टेशन का किसी भी कंट्री के लिए। तो इस तरीके से जो है इंडिया में भी जो है इनलैंड वाटरवे अथॉरिटी बनाई गई थी। इसके लिए जो इनलैंड वाटरवे जो होते हैं तो उनका पर्पस होता है कि जैसे ये उसको डेवलप करे, उसको मेंटेनेंस करे और उसका रेगुलेशन कर सके बहुत ही अच्छे तरीके से। तो इसीलिए जो है inland waterway authority of India establishment की गई थी 1986 में। तो यहाँ पे देखिए जो लेंथ ऑफ वाटरवे जो होते हैं, यानी कि जो ये वाटरवे बनाया गया था नेशनल वाटरवे 1 या 2 3, इस तरीके से बहुत नामांकन इनका दिया गया है, जो कि दो मेजर सिटीज़ को ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं और जो भी रिवर फ्लो करते हैं तो उसके ऊपर में ये बनाए गए हुए हैं। तो इनका जो लेंथ है तो सबसे मैक्सिमम जो है तो वो उत्तर प्रदेश में है। और उत्तर प्रदेश में इसलिए क्योंकि आप जानते हैं गंगा नदी जो है तो वो मेजरली इन जो मेजर स्टेट हैं जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, इसके अलावा कुछ पोर्शन झारखंड में भी आता है। तो इनमें इनके थ्रू फ्लो होते हुए जाती है। तो मैक्सिमम कनेक्टिविटी जो तो उत्तर प्रदेश में है, फिर उसके बाद वेस्ट बंगाल में है, फिर आंध्र प्रदेश में और असम में और फिर केरल में है। तो जहाँ भी रिवर होगा तो वहीं पे कनेक्टिविटी जो है प्रोवाइड की जा सकती है। तो इस तरीके से आप इनको थोड़ा याद भी कर सकते हैं इजली तरीके से, जो यहाँ पे लिस्ट में आपका दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए नेम दिया हुआ है वाटरवे वन का, वाटरवे वन टू थ्री जो भी है, और उसके बाद ये कौन से रिवर पे है या कौन से शहर के बीच में कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं, और ये कौन कौन से स्टेट को जैसे शेयर करते हैं, और इनका लेंथ कितना है, तो ये आपका टेबल में दिया हुआ है। तो जिस तरीके से जैसे नेशनल हाईवे का नामांकन हुआ था उनका, जैसे नेशनल हाईवे वन टू थ्री जो भी तरीका था उनका करने का, तो उस तरीके से जो है वाटरवे का भी नाम यहाँ पे दिया गया है। तो पहला आपका इसमें जैसे नेशनल वाटरवे वन है, तो ये जो है प्रयागराज से लेके हल्दिया तक इसका देखिए स्ट्रेच है ये, जो कि ये गंगा, भागीरथी और हुगली रिवर पे ये बनाया गया हुआ है। और ये जो स्टेट को कवर करता है जैसे यूपी हो गया, बिहार हो गया, झारखंड हो गया और वेस्ट बंगाल हो गया। तो इसकी लेंथ है 1620 किलोमीटर है। तो इस तरीके से ये जो है सबसे लॉन्गेस्ट नेशनल वाटरवे है इंडिया का। नेक्स्ट देखिए नेशनल वाटरवे टू है, तो ये जो है सदिया से धिब्रू के बीच में कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है ये, और ये ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर में बनाए गए। और ब्रह्मपुत्र नदी आप जानते हैं कि मैक्सिमम जो पोर्शन है इसका तो ये असम में है, तो ये आप इसको इजीली याद भी कर सकते हैं। तो इसकी लेंथ है नौ आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर है। फिर नेक्स्ट देखिए नेशनल वाटरवे थ्री जो है, तो ये कोल्लम और कोझिकोड के बीच में जो है ये स्ट्रेच है इसकी, जो कि वेस्ट कोस्ट कैनाल और उसके बाद जो है चंपाकारा कैनाल और जो उद्योग मंडल कैनाल जो है, तो ये उसके ऊपर में बनाई गई है। तो ये पूरे तरीके से केरल में है, जिसकी लेंथ है तीन सौ पचहत्तर किलोमीटर है। फिर नेक्स्ट देखिए जो नेशनल वाटरवे फोर जो है, तो ये काकीनाडा आंध्र प्रदेश का और पुडुचेरी जो है, तो ये गोदावरी और कृष्णा नदी के ऊपर में बनाई गई हुई है। तो ये जो है पुडुचेरी में, तेलंगाना में और आंध्र प्रदेश जो है, जो भी स्टेट यूनियन टेरिटरीज है, तो इनके बीच में ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है इन सारे स्टेट में, जिसकी लेंथ है दस सौ पंचानवे किलोमीटर है। फिर नेक्स्ट देखिए नेशनल वाटरवे फाइव जो है, तो ये तालचर और पारादीप के बीच में है, जो कि उड़ीसा में है ये, और ये उड़ीसा और वेस्ट बंगाल को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है। तो इसकी लेंथ है छः सौ तेईस किलोमीटर है। फिर नेक्स्ट देखिए नेशनल वाटरवे सिक्स जो है, तो ये बराक रिवर के ऊपर में बनाया गया, जो कि असम में है। तो ये असम स्टेट आप लोग यहीं पे दे दिया आपका यहाँ पे, तो इसकी लेंथ है एक सौ इक्कीस किलोमीटर है। तो यहाँ पे जो है आपको मेजरली वाटरवे वन और टू या और थ्री जो है इतना बस आप लोग याद रखिए, तो ये आपके लिए काफ़ी होगा। हालांकि आप लोग ये सारा देख लेना एक बार आप लोग, तो कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। हालांकि इससे क्वेश्चन बहुत ही कम पूछे गए एग्जाम में, फिर भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है ताकि आप लोग इसके बारे में भी जानें।
अब आइए देखते हैं हम लोग सी वाटर ट्रांसपोर्ट के बारे में। तो देखिए जो सी वाटर ट्रांसपोर्ट होते हैं तो इनका यूज़ किया जाता है इंटरनेशनल ट्रेड के लिए। जो भी इंपोर्ट या एक्सपोर्ट होती है कंट्रीज़ के बीच में, तो सबसे चीपेस्ट मीडियम होता है सी वाटर ट्रांसपोर्ट का। क्योंकि आप जानते हैं जैसे कोई भी हैवी प्रोडक्ट होते हैं, क्रूड पेट्रोलियम ही हो गया, तो उनको तो जो हम लोग एयरवे के मीडियम से तो हम लोग कर नहीं सकते हैं। तो सी वाटर ही है जो सबसे बेस्ट होती है। तो इसके लिए जो है बहुत सारे पोर्ट्स बनाए जाते हैं जो भी कोस्टल एरियाज होते हैं। तो इस तरीके से इंडिया में देखिए थर्टीन मेजर पोर्ट्स हैं यहाँ पे, जो कि आपको उनका नाम याद रखना है और ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। इसके अलावा जो है और भी बहुत सारे जो है माइनर और इंटरमीडिएट पोर्ट्स बनाए गए हुए हैं, जो भी हमारा कोस्टल एरियाज कोस्टल एरियाज जो भी स्टेट्स है, जैसे कि पचहत्तर सत्रह किलोमीटर का टोटल जो कोस्टल लेंथ है हमारे इंडिया में, तो बहुत सारे स्टेट में जो है ये पोर्ट्स बनाए गए हुए हैं। तो जितने भी पोर्ट्स है इंडिया में, तो ये जो है मेजर पोर्ट ट्रस्ट एक्ट जो पास किया गया था नाइनटीन सिक्सटी थ्री में, तो उसी के तहत जो है ये सारे जो है वर्क करते हैं। और जितने भी मेजर पोर्ट्स है इंडिया में, तो ये जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये कंट्रोल की जाती है। तो इंडिया में देखिए जितने भी मेजर पोर्ट्स है, तो आप जानते हैं कि जैसे कुछ वेस्ट वेस्टर्न कोस्ट में है और कुछ ईस्टर्न कोस्ट साइड में है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे जितने भी मेजर पोर्ट्स हैं जो कि वेस्ट कोस्ट की तरफ है। वेस्ट कोस्ट जैसे कि आप इधर अराबियन सी है, तो इधर जितने भी स्टेट्स आते हैं तो सभी में जो है ये सारे जो है पोर्ट लोकेटेड है। तो यहाँ पे जो है आपका लिस्ट दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे पोर्ट का नाम दिया हुआ है और ये कौन से स्टेट में है और ये इसके खास खासियत क्या है। तो इन सभी से जो है क्वेश्चन आपके आते हैं। तो सबसे पहले देखिए दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट है, तो इसको देखिए सबसे पहले जो है कंडला कांडला पोर्ट्स के नाम से भी जाना जाता था, तो ये नेम चेंज इसका कर दिया गया है। तो अब नाम इसका क्या रख दिया गया है, तो दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट है। तो ये कहाँ पे है, तो ये गुजरात में लोकेटेड है। और ये देखिए एक तरीके का ये एक टाइडल ये टाइडल पोर्ट है और ये जो है नॉर्दर्न इंडिया का ये सबसे लार्जेस्ट पोर्ट है जो सर्व करता है। फिर नेक्स्ट देखिए मुंबई पोर्ट ट्रस्ट है, तो ये जो है महाराष्ट्र में है। तो इसका नाम याद करने में कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी आपको कौन सा स्टेट में है, क्योंकि मुंबई नाम से ही आपका है इसमें। तो देखिए ये जो है तो ये नेचुरल हार्बर पोस्ट है, या इनके नेचुरल हार्बर पोर्ट। नेचुरल देखिए हम लोग उसको बोलते हैं कि जो ऑलरेडी यहाँ पे जो पोर्ट बना हुआ है तो, तो वहाँ पे जो रिवर की जो मतलब कि जो सी की जो वहाँ पे गहराई होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि पानी जो रहती है तो वो बहुत ज़्यादा गहरे मात्रा में रहते हैं, वो नेचुरल तरीके से होते हैं, उनको जो है आर्टिफिशियली क्रिएट नहीं किया जाता है। तो ऐसे जगह को जो है पोर्ट ही बनाए जाते हैं जहाँ पे शिप जो है वहाँ पे लैंड कर सके, आराम से वहाँ पे वो रह सके। तो ये एक तरीका क्या है, नेचुरल हार्बर है। हार्बर हम लोग बोलते हैं बंदरगाह को। और ये जो है सबसे लार्जेस्ट नेचुरल पोर्ट है इंडिया का। तो ये भी आप लोग याद रखना, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि which is the largest natural port in India, तो वो कौन सा आपका हो जाएगा, तो मुंबई पोर्ट ट्रस्ट हो जाएगा। और ये इंडिया का सबसे बिजिएस्ट पोर्ट भी है, जहाँ पे जो है सबसे ज़्यादा जो है वर्क यहाँ पे होते हैं या फिर इंटरनेशनल जो ट्रेड होते हैं तो इसी के रूट के माध्यम से होते हैं सबसे ज़्यादा अधिकतर। फिर नेक्स्ट देखिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट है, तो इसको देखिए दूसरा नाम इसका है नवासेरा पोर्ट ट्रस्ट है इसका। तो ये जो है महाराष्ट्र में ये भी लोकेटेड है। तो ये जो है मुंबई के नियर में ही इसको डेवलप किया गया है। और आप जानते हैं कि जैसे जो मुंबई पोर्ट ट्रस्ट है तो ये सबसे बिजिएस्ट पोस्ट है, बिजिएस्ट पोर्ट है। तो इसके जैसे कि ट्रैफिक को कम करने के लिए ये है कि जो इसको बनाया गया था। तो ये देखिए ये जो है सबसे मोस्ट मैकेनाइज और लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है इंडिया का। तो ये जैसे बनाया गया है इसको आर्टिफिशियली क्रिएट की गई है, नेचुरल नहीं है ये। तो ये सारा पॉइंट आप लोग याद रखना। फिर नेक्स्ट देखिए मर्मुगोवा पोर्ट ट्रस्ट है। तो मर्मुगोवा पोर्ट ट्रस्ट जो होती है गोवा में स्थित है और ये जो है आयरन और एक्सपोर्ट को ये हैंडल करता है। फिर नेक्स्ट देखिए new Mangaluru port trust. Mangaluru port trust जो है तो ये कर्नाटक में स्थित है और ये भी जो है आयरन और एक्सपोर्ट को जो है ये यानी कि ये हैंडल करता है। फिर नेक्स्ट देखिए कोची पोर्ट ट्रस्ट है, तो ये जो है केरल में ये स्थित है और ये भी एक तरीके का एक नेचुरल हार्बर पोर्ट है जो कि ये भीमबंदर लेक में ये सिचुएटेड है। और ये भी जो है जैसे स्पाइसेस जो होते हैं तो उनके एक्सपोर्ट को और जो साल्ट होते हैं तो उसका एक्सपोर्ट को हैंडल करता है। तो ये सारे जितने भी पोर्ट आपके हैं तो ये जो है वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया जो है तो उधर पे ये लोकेटेड है। जैसे कि आप जानते हैं कि वेस्ट साइड में गुजरात हो गया, इसके बाद आपका जैसे कि यहाँ पे मुंबई है, मतलब कि जो महाराष्ट्र रीजन है, फिर गोवा है, इसके बाद फिर आपका जैसे कर्नाटक है, केरल है। तो ये जितने भी वेस्टर्न साइड में जो जो भी कोस्ट में लोकेटेड में जो भी पोर्ट है तो उनका नाम यहाँ पे दिया गया है। तो आपको इसका नाम तो याद रखना ही है और साथ में जो यहाँ पे इसके जो भी की पॉइंट्स दिए गए हैं तो ये भी आपको याद रखना है। इनसे भी क्वेश्चन कभी कभार पूछ लिए जाते हैं। फिर नेक्स्ट देखिए B O Chidambaram port trust, जिसको कि ट्यूटिकोरिन पोर्ट भी इसको बोला जाता था पहले, तो ये जो है तमिलनाडु में यह स्थित है और ये इंडिया का सबसे साउदर्न मोस्ट मेजर पोर्ट है इंडिया का, यानी कि जो साउदर्न पॉइंट पे ये जो लोकेटेड पोर्ट है तो वो इस नाम से भी इसको जाना जाता है। फिर नेक्स्ट देखिए चेन्नई पोर्ट ट्रस्ट है, तो ये भी तमिलनाडु में ही है और ये जो है आर्टिफिशियल पोर्ट है और ये सेकेंड बिजिएस्ट पोर्ट है इंडिया का आफ्टर मुंबई जो पोर्ट ट्रस्ट है उसके बाद है। और ये देखिए जो है ये सबसे जो है एंशिएंट सर्वाइविंग पोर्ट है पूरे कंट्री का। तो इस तरीके से ये सबसे पुराना मतलब कि जो पोर्ट है कि जो लोकेटेड है इंडिया में। फिर नेक्स्ट देखिए कमराजार पोर्ट लिमिटेड है, जिसको कि एनोर पोस्ट पोर्ट भी बोला जाता है इसको, तो ये भी जो है तमिलनाडु में ये सिचुएटेड है और ये जो है चेन्नई के नियर ही इसको डेवलप किया गया है और चेन्नई पोर्ट ट्रस्ट है। तो इसका जैसे ट्रैफिक जैसे यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो गए थे तो इसको कम करने के लिए ही जो है नया पोर्ट बनाया गया है। तो ये जो है सबसे पहला जो है कॉरपोरेटेड पोर्ट है इंडिया का। कॉरपोरेटेड का मतलब है कि जैसे ये प्राइवेट के द्वारा जो है ऑन की जाती है इसको। तो ये जो है मेजर क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि which is the first port in India कि जो कि कॉरपोरेटराइज्ड है, जो कि ये प्राइवेट के ऑनर के द्वारा रन की जाती है, तो वो है आपका एनोर पोर्ट या फिर जो कमराजार पोर्ट लिमिटेड है।
और इसका देखिए ये जो पोर्ट जो लोकेटेड है तो ये इसके अलावा जितने भी मेजर पोर्ट ट्रस्ट जो है तो वो सब गवर्नमेंट के द्वारा एडमिनिस्ट्रेट किए जाता है और बाकी यही सिर्फ है आपका जो कॉर्पोरेटाइज्ड है। फिर नेक्स्ट देखिए विशाखापट्टनम पोर्ट ट्रस्ट है, तो ये जो है आंध्र प्रदेश में ये सिचुएटेड है और ये इंडिया का सबसे डीपेस्ट पोर्ट है। डीपेस्ट पोर्ट का मतलब यहाँ पे कहने का ये हो गया कि यहाँ पे जो गहराई है पानी की वो सबसे ज़्यादा है और जितना ज़्यादा देखिए गहराई होता है तो शिप को वहाँ पे जैसे लैंड करने में उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है, तो ये आसान हो जाता है उनके लिए। तो विशाखापट्टनम जो है तो ये बेस्ट नेचुरल पोर्ट का ये एग्जाम्पल है। फिर नेक्स्ट देखिए पारादीप पोर्ट ट्रस्ट है, तो ये जो है ओडिशा में लोकेटेड है और ये भी एक तरीके का नेचुरल हार्बर है। फिर नेक्स्ट देखिए जैसे पहले हल्दिया और कोलकाता जो पोर्ट था तो इसका जो अब नाम चेंज कर दिया गया है, तो इसका जो अब नाम रखा गया है वो है doctor Shyama Prasad Mukherjee port trust है, जो कि ये वेस्ट बंगाल में है। और ये देखिए ये एक तरीके का एक रिवर इन पोर्ट है, यानी कि ये रिवर के अंदर में ही जो पोर्ट है बनाया गया, जो कि हुगली रिवर में है। और ये देखिए डायमंड हार्बर के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो ये सारे जो की पॉइंट्स है ये आप लोग ये भी याद रखना। फिर नेक्स्ट देखिए पोर्ट ब्लेयर में भी एक पोर्ट है यहाँ पे, जो कि अंडमान और निकोबार आइलैंड पे है ये, और ये जो है थर्टींथ मेजर पोर्ट इसको जो है डिक्लेयर किया गया था। तो इस तरीके से जितने भी आपके जो थर्टीन मेजर पोर्ट आपके हैं और उसके जो भी की पॉइंट है, तो ये सारे क्वेश्चन जो है आपसे पूछे जाते हैं, तो ये आप लोग याद रखना। अब आइए देखते हैं हम लोग एयर ट्रांसपोर्ट के बारे में। तो देखिए जो एयर ट्रांसपोर्ट है इंडिया में, ये शुरुआत हुई थी 1911 में इंडिया में शुरुआत हुई थी, और जिसमें कि जो पहला जो सर्विस स्टार्ट किया गया था तो वो कोई जैसे पैसेंजर को पैसेंजर को ट्रैवल करने कराने के लिए नहीं की गई थी, ये जो कराया गया था तो पोस्टल सर्विस के लिए स्टार्ट की गई थी। और ये जो है इलाहाबाद और नैनी के बीच में शुरुआत की गई थी 1911 में। फिर उसके बाद देखिए जितने भी और भी बहुत सारे जो मेजर कंपनियाँ थे इंडिया में जो कि एयर ट्रांसपोर्ट सर्विस प्रोवाइड करती थी, तो इन सभी को जो है इनको जो नेशनलाइज कर दिया गया था 1953 में। और इसके बाद जो है इनको बस केवल दो ही कॉरपोरेशन के अंदर में रखा गया था, जिसमें कि पहला था इंडियन एयरलाइंस जो कि डोमेस्टिक सर्विस के लिए ये जो है सर्विस प्रोवाइड करता था, और जो एयर इंडिया था तो ये जो है इंटरनेशनल सर्विस प्रोवाइड करता था। तो यहाँ पे देखिए जितने भी मेजर जो एयरपोर्ट है इंडिया में और ये कौन से सिटी में या फिर स्टेट या यूनियन टेरिटरीज में लोकेटेड है, तो ये आप लोग याद रखना। इनसे ज़्यादा क्वेश्चन और आपसे नहीं पूछा जा सकता है, लेकिन ये चीज़ आपसे पूछा जा सकता है कि जितने भी मेजर एयरपोर्ट है इंडिया में और वो कौन से सिटी में या स्टेट में यूनियन टेरिटरीज में लोकेटेड है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। जैसे कि यहाँ पे पहला आपका है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो ये दिल्ली में है, ये सभी लोग जानते भी होंगे। फिर उसके बाद देखिए अगला आपका है छत्रपति शिवाजी महाराजा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो ये जो है मुंबई में है, तो ये भी फेमस एयरपोर्ट है। फिर अगला देखिए केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, तो ये बेंगलुरु में है। फिर नेक्स्ट देखिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, तो ये कोलकाता में सिचुएटेड है। फिर अगला देखिए राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, तो ये हैदराबाद में है। फिर अगला देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो ये भी अहमदाबाद में ही है, जो कि गुजरात स्टेट में ये सब आते हैं ये। फिर उसके बाद अगला देखिए लोकप्रिय गोपीनाथ बरडोलोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो ये जो है गुवाहाटी यानी कि असम में सिचुएटेड है ये। फिर अगला देखिए जयप्रकाश नारायण एयरपोर्ट जो है तो ये पटना में है यानी कि बिहार में है ये। फिर अगला देखिए doctor Baba Saheb Ambedkar international airport, तो ये जो है महाराष्ट्र के नागपुर में ये सिचुएटेड है। फिर अगला देखिए लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट है तो ये उत्तर प्रदेश के बनारसी में है। फिर नेक्स्ट देखिए देवी अहिल्या होलकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो ये मध्य प्रदेश के इंदौर में है। फिर अगला देखिए है कि बिरसा बिरसा मुंडा एयरपोर्ट, तो ये झारखंड के रांची में ये लोकेटेड है। फिर अगला देखिए श्री गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो ये पंजाब के अमृतसर में है। फिर नेक्स्ट देखिए स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट, तो ये छत्तीसगढ़ के रायपुर में है। तो इस तरीके से और भी आपका दिया हुआ जैसे राजा भोज एयरपोर्ट है तो ये मध्य प्रदेश के भोपाल में है। और एक आप लोग ये भी याद रखना वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि अंडमान निकोबार आइलैंड में यानी कि पोर्ट ब्लेयर में ये सिचुएटेड है। तो ये मेजर एयरपोर्ट है। इसके अलावा और भी बहुत सारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, लेकिन उतना आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। जो क्वेश्चन पूछे गए हैं या जो भी जिसकी संभावनाएं हैं आने के एग्जाम में तो वो हमने यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दिया है। अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि the Jawaharlal Nehru port is located at, तो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जो है तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी मुंबई हो जाएगा। तो मुंबई पोर्ट ट्रस्ट है। तो उसके बाद जो है एक और जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट बनाई गई थी जो ट्रैफिक को कम करने के लिए वे बनाई गई थी। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि when was the border road development organisation setup, तो बॉर्डर रोड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है तो ये कब सेटअप की गई थी? तो देखिए जो बॉर्डर रोड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है तो ये मई 1960 में ये सेटअप की गई थी। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और इसका देखिए मकसद था कि जैसे डिफेंस प्रिपेयर्डनेस को मजबूत करने के लिए और इसके चलते जो है जो भी रोड वगैरह है नॉर्थ में और नॉर्थ ईस्टर्न जो रीजन है यानी कि जो भी बॉर्डर एरिया जाते हैं हमारे इन सारे रीजन्स में, तो उनको जो है तेज़ी से वहाँ पे जो है रोड का बनाया जाए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि when did the Inland Waterway Authority of India came into existence, तो जो Inland Waterway Authority of India है तो ये एग्जिस्टेंस में कब आया था? तो ये देखिए अक्टूबर 27, 1986 को जो है ये एग्जिस्टेंस में आया था। तो इसमें देखिए राइट आंसर इसका आपका क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए जो Inland Waterway Authority of India जो है तो ये इसलिए बनाया गया था ताकि जो भी इनलैंड वाटरवेज है तो उनको जो है बेटर बनाया जा सके शिपिंग के लिए या फिर जो नेविगेशन पर्पसेस के लिए जो यूज़ किए जाते हैं तो उनको और अच्छे से बनाया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि which is the deepest landlocked port of India, और इंडिया में कौन सा सबसे जो है डीपेस्ट है और लैंडलॉक पोर्ट है? तो इसका देखिए राइट आंसर आपका हो जाएगा विशाखापट्टनम पोर्ट है। तो जो विशाखापट्टनम पोर्ट जो है तो ये जो है सबसे डीपेस्ट और लैंडलॉक पोर्ट है। तो देखिए आपको मैंने जो की पॉइंट्स वहाँ पे बताया था तो वो भी इंपॉर्टेंट है और इस तरीके से भी क्वेश्चन आपसे घुमा फिरा के पूछे जाते हैं। और ये जो विशाखापट्टनम जो पोर्ट है तो ये आंध्र प्रदेश के जो कोस्टल एरिया है तो वहाँ पे ये बनाई गई है। तो स्टेट भी तो आपको तो याद रखना ही है साथ साथ में। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है कि which is the biggest port in the country, तो कंट्री का सबसे बिगेस्ट पोर्ट कौन सा है? तो देखिए इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा मुंबई पोर्ट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। तो जो मुंबई पोर्ट है तो ये आप जानते हैं कि ये जैसे मुंबई जो वेस्टर्न कोस्टल रीजन है इंडिया का, तो उधर पे ये जो है लोकेटेड है। और ये इंडिया का जो है ये नेचुरल डीप वाटर हार्बर भी है। डीप वाटर जैसे नेचुरल डीप वाटर हार्बर यहाँ पे इसलिए है क्योंकि यहाँ पे जो पानी की जो गहराई है वो बहुत ज़्यादा है। तो ये जो फेवरेबल होते हैं जैसे शिप को वहाँ पे अपना लैंड करने के लिए या फिर उसको जैसे हार्बर करने के लिए हो गया। और मुंबई जो पोर्ट है तो ये आप जानते हैं कि ये ट्रैफिक के मामले में ये सबसे लार्जेस्ट ये डील करता है, यानी कि जो लार्जेस्ट ट्रैफिक को ये हैंडल करता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि which is the highest airport in India. अब यहाँ पे देखिए हाईएस्ट एयरपोर्ट कहने का मतलब है कि कौन सा इंडिया का एयरपोर्ट है जो सबसे ज़्यादा ऊंचाई पे लोकेटेड है। तो इसका देखिए राइट आंसर हो जाएगा लेह एयरपोर्ट हो जाएगा, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए इसका हो जाएगा। तो जो लेह एयरपोर्ट जो है तो ये यानी कि जो ये 3000 मीटर पे ये ऊंचाई पे ये सिचुएटेड है। तो इस तरीके से इंडिया का ये सबसे हाईएस्ट हाईएस्ट एयरपोर्ट है। तो यहाँ पे देखिए हमने जो है क्वेश्चन और साथ साथ में जो थ्योरी आपके थे, जो भी जो भी हमने यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के बारे में देखा, तो वो आपका इतना ही काफ़ी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। इतना यदि आप लोग कर लेते हैं तो आपको जो है और फिर कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और आगे भी हम लोग इसी तरीके से अपना जो है GEOGRAPHY का पोर्शन कवर करते चलेंगे। और यहाँ तक देखिए आपको जो इंडियन GEOGRAPHY है तो वो आपका फिनिश हो जाता है। इसके बाद जो है हम लोग दो तीन लेक्चर में या फिर जो भी और तीन लेक्चर होंगे आपके, तो उसमें हम लोग वर्ल्ड GEOGRAPHY को फिनिश कर लेंगे। तो आप लोग भी वीडियो को शेयर करते रहिए अपने फ्रेंड्स के तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।